महीना समस्या और संघर्ष का, उज्जवल भविष्य की योजना का। क्रोध से बुद्धि, घमंड से ज्ञान और लालच से ईमानदारी नष्ट होती है। गलती होने पर उसका प्रायश्चित करने से पाप समाप्त होता है। क्रोध और अभिमान, ये दो चीज़ें मनुष्य को नकारात्मक मार्ग पर लेकर जाते हैं, लेकिन प्रायश्चित करने से मनुष्य किसी भी परिस्थिति से बाहर निकल सकता है, उन्नति के मार्ग पर चल सकता है। इस बात को तुला राशि के जातकों ने इस महीने मुख्य रूप से ध्यान में लेना चाहिए। सभी को साथ लेकर चलना, सभी के साथ उचित न्याय करना, उचित संतुलन बनाना, रिश्तेदारों के साथ अच्छा व्यवहार करना, ये सभी आपके स्थायी भाव है। नमस्कार, मैं Astro Guruma Dr Jyoti Joshi आप सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। हम अगस्त 2024 महीने के राशि भविष्य को समझ रहे हैं। उसमें आज हम तुला राशि के जातकों के लिए ये महीना कैसा रहेगा, इस पर विस्तार से वार्तालाप करेंगे। विभिन्न दृष्टिकोण से इस महीने की ग्रह स्थिति का हम शास्त्रोक्त विश्लेषण करने वाले हैं। साथ ही वीडियो के अंत में मैं आपको इस महीने करने वाला विशेष उपाय बताने वाली हूँ, इसीलिए वीडियो को अंत तक देखना न भूलें। एक और महत्वपूर्ण बात है, हम विभिन्न दृष्टियों से ये महीना आपके लिए कैसा रहेगा ये बड़े विस्तार से बताते हैं। उस अनुसार इस महीने आपका अनुभव क्या रहा ये आप हमें कमेंट द्वारा हम तक पहुंचा सकते हैं, ताकि हमारे इस मार्गदर्शन का आपको लाभ हो रहा है ये बात हम तक पहुंच सके। व्यक्तित्व की दृष्टि से जब हम विचार करते हैं तो राशि स्वामी की स्थिति महत्वपूर्ण होती है। तुला राशि के स्वामी शुक्रदेव लाभ स्थान में विराजमान है, जिस कारण लाभ कैसे प्राप्त करना है, किसी भी व्यवहार में डील कैसे करना चाहिए, व्यवहार कैसे निश्चित करते हैं, इस संदर्भ में आपके राशि स्वामी आपको सकारात्मक प्रेरणा और विचार देंगे। स्वाभाविक रूप से इन सभी चीज़ों का आपके व्यक्तित्व पर बड़ा प्रभाव पड़ेगा। उसी के अनुसार इस काल में आपका व्यक्तित्व विकसित होने वाला है। इस काल का सदुपयोग करें। धन, परिवार, वाणी की दृष्टि से विचार करें तो तुला राशि के लिए मंगल देव की स्थिति महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि वे आपके धनेश हैं। मंगल देव इस काल में आपके अष्टम स्थान में विराजमान है। कुंडली के अष्टम स्थान से हम बाधा, परेशानी और संघर्ष को देखते हैं, लेकिन उसी अष्टम स्थान से अचानक प्राप्त होने वाला धन लाभ भी देखा जाता है। वहाँ गुरुदेव और मंगल का गठबंधन होने के कारण वैसी संभावना को नकारा नहीं जाता। इस बात को मुख्य रूप से ध्यान में ले।
पराक्रम और परिश्रम की दृष्टि से विचार करें तो तुला राशि के लिए गुरुदेव की स्थिति महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि वे आपके परिश्रमेश है। जैसा मैंने अभी बताया, गुरुदेव आपके अष्टम स्थान में विराजमान है, अर्थात आप किसी योजना को बनाएंगे, काम की शुरुआत करेंगे, ऐसा विचार करेंगे, लेकिन प्रत्यक्ष काम की शुरुआत करने पर उसमें बाधा निर्माण होगी, जिस कारण उस काम को अधूरा छोड़ आप किसी दूसरे काम पर ध्यान देंगे, जिस कारण आपका नियोजन खराब होगा। इसीलिए उचित पद्धति से योजना बनाना, जिम्मेदारियों की पूर्ति करना आपके लिए अत्यंत आवश्यक रहेगा। इस बात को मुख्य रूप से ध्यान में लें। वास्तु, वाहन, भूमि, सुख शांति की दृष्टि से विचार करें तो तुला जातकों के लिए ये महीना अत्यंत सकारात्मक कहा जा सकता है। वास्तु के शुभ योग निर्माण होना, वाहन से लंबी यात्रा की योजना बनाना, वास्तु या वाहन का नवीनीकरण करना, ऐसे कई शुभ प्रभाव आपको इस काल में प्राप्त होंगे। संक्षेप में इन सभी दृष्टियों से ये काल आपके लिए लाभकारी कहा जा सकता है। इस काल का पूरा उपयोग करें। शिक्षा, संतति, प्रणय की दृष्टि से विचार करें तो तुला जातकों के लिए ये काल अत्यंत शुभ कहा जा सकता है। पढ़ाई में आपकी बड़ी उन्नति होगी। जो तुला जातक प्राथमिक शिक्षा में है उनके लिए ये काल अत्यंत शुभ रहेगा। पढ़ाई के साथ आप कोई दूसरी कला भी सीख सकते हैं जो आपके लिए दीर्घकालीन लाभकारी रहेगी। इष्टदेव आपको आशीर्वाद देंगे। इस काल में आपकी संतति बड़ा कर्तृत्व करने वाली है। संतति के कर्तृत्व से आप प्रसन्न होंगे, आपको उन पर बड़ा गर्व होगा, समाधान भी मिलेगा। कुल मिलाकर इन सभी दृष्टियों से ये काल आपके लिए अत्यंत शुभ रहेगा। उसका आपने पूरा लाभ उठाना चाहिए। स्वास्थ्य, कर्ज, प्रतिस्पर्धी, शत्रुओं की दृष्टि से विचार करें तो तुला जातकों के लिए ये महीना थोड़ा परेशानी का कहा जा सकता है, क्योंकि इस काल में आपके शत्रु प्रबल होने वाले हैं। उनकी गतिविधियों के कारण एक नकारात्मक भाव आपके मन में निर्माण होगा, लेकिन उनका कार्य आपके लिए बाधा निर्माण करने का रहेगा। तो आपकी जिम्मेदारी है कि उन बाधाओं से अपनी प्रगति साध्य करना। इस महीने वह आप निश्चित रूप से करने वाले हैं, अर्थात इस महीने आपके लिए थोड़ा संघर्ष रहने वाला है, फिर भी आपकी उन्नति लगातार होते रहेगी। जिन्हें कर्जे की आवश्यकता है उन्हें वह प्राप्त होगा। अत्यंत संभव हो तो इस महीने कर्ज ना ले, आवश्यक होने पर दूसरा और कोई विकल्प हो ना बचे तो ही कर्ज का विचार करें, ये सलाह दी जाती है। नौकरी एवं व्यवसाय की दृष्टि से विचार करें तो व्यावसायिक तुला जातकों के लिए ये महीना थोड़ी बाधा, परेशानी, संघर्ष निर्माण हो सकता है। लेकिन आपका व्यवसाय यदि अकाउंट या सीए क्षेत्र से संबंधित हो तो उन्नति के मार्ग आपके लिए प्रशस्त हो सकते हैं। नौकरी और व्यवसाय करने वाले जातकों को अपने ससुराल से सहयोग प्राप्त होगा। अचानक धन प्राप्ति के योग निर्माण होने वाले हैं। आप व्यावसायिक हो तो आप बड़े प्रोजेक्ट की योजना बना सकते हैं। वह योजना निश्चित रूप से सफल होगी, लेकिन आप अब उस संघर्ष में उचित नियोजन का कारण काम करेंगे, इसीलिए इस काल का सदुपयोग करें। भाग्य एवं शुभ संकेत की दृष्टि से विचार करें तो तुला जातकों के लिए ये महीना कई शुभ संकेतों से भरा है। उसमें मुख्य रूप से कहा जाए तो भाग्येश का लाभ स्थान में होना बड़ा शुभ संकेत है, क्योंकि भाग्येश जब लाभ स्थान में होता है तब भाग्य से लाभ प्राप्ति होती है। उसके अलावा पंचमेश भी पंचम स्थान में विराजमान है। आपके पंचमेश शनिदेव अपनी मूल त्रिकोण राशि में विराजमान है, इसीलिए उसे भी हम अत्यंत बड़ा शुभ संकेत कह सकते हैं। शनिदेव आपको भरपूर फल प्रदान करेंगे। विशेष बात है कि अभी वे वक्री अवस्था में होने के कारण उनका चेष्टा बल बढ़ा हुआ है। संक्षेप में ऐसे कई शुभ संकेत इस समय काल में आपके लिए निर्माण हुए हैं, उनसे आपको शुभ परिणाम प्राप्त होने वाले हैं। इस काल का सदुपयोग करें। कर्म की दृष्टि से विचार करें तो तुला जातक सदैव कर्म प्रधान होते हैं, लेकिन कर्म करते समय आप अत्यंत शांत और सौम्य रहना पसंद करते हैं। इस महीने ग्रहों का गोचर देखा जाए तो प्रथम पखवाड़े में आप विशेष कर्म प्रधान रहेंगे। उस कर्म के वास्तविक फल आपको दूसरे पखवाड़े में प्राप्त होंगे, उससे उचित लाभ प्राप्त होगा। लाभ की दृष्टि से विचार करें तो ज्योतिष नियमों के अनुसार कुंडली के लाभ स्थान में आने वाला हर ग्रह लाभ देने के लिए वहाँ पर आता है। महीने के प्रारंभ में वहाँ बुध और शुक्र ये दो ग्रह विराजमान है। 16 तारीख को वहाँ रविदेव का आगमन होगा, जिस कारण लाभ के कई अवसर आपके लिए निर्माण होंगे। आपके लाभेश रविदेव 16 तारीख को लाभ स्थान में प्रवेश कर एक महीना वहीं पर रहेंगे, जिस कारण ये काल आपके लिए बड़ा लाभकारी रहने वाला है। इसीलिए इस काल का पूरा उपयोग करें ताकि अधिक से अधिक लाभ आपको प्राप्त हो सके। व्यय एवं परदेश गमन की दृष्टि से विचार करें तो तुला जातकों के लिए इस काल में कई खर्च निर्माण होने वाले हैं।
हॉस्पिटल के कुछ खर्च भी आपको करने पड़ेंगे। साथ ही पढ़ाई, यात्रा, घर का कोई शुभ कार्यक्रम, शुभ कार्य, घर का नवीनीकरण, नई खरीदारी, ऐसे कई कारणों से आपको खर्च करना पड़ेगा। इनमें से कई खर्च आवश्यक एवं सकारात्मक होने के कारण इस बात को पहले से ही ध्यान में लेकर वैसी मानसिकता बना ले, यह सलाह दी जाती है। जीवन सुख दुख और उतार चढ़ाव से भरा होता है। कोई भी व्यक्ति संपूर्ण सुखी या संपूर्ण दुखी हो नहीं सकता। उस अनुसार हर दिन सभी के लिए समान हो नहीं सकता। महीने के कुछ दिन सुख, समाधान, सफलता लेकर आते हैं तो कुछ दिन संघर्ष, कठिनाइयाँ और तनाव से भरे होते हैं। इस दृष्टि से तुला जातकों के लिए सात, सत्रह और पच्चीस ये दिन विशेष रूप से सुखदायक एवं शुभ रहेंगे। साथ ही पाँच, पंद्रह, तेईस ये दिन अशुभ एवं तनावपूर्ण रहेंगे। इन दिनों में आप कठिनाइयों, बाधाओं और समस्याओं का अनुभव करेंगे तो ये मानसिकता बना ले, आगे बढ़े। उपायों की दृष्टि से विचार करें तो ज्योतिष में अत्यंत छोटे छोटे लेकिन बड़ा परिणाम करने वाले उपायों को बताया गया है। अशुभ चीज़ों की अशुभता कम करने का, शुभ चीज़ों की शुभता बढ़ाने का उनमें सामर्थ्य होता है। उस अनुसार अगस्त महीने का विचार करें तो शनि देव का वक्री गोचर शुरू है, जिस कारण इस काल में उनका बल बढ़ा हुआ है। ऐसी स्थिति में शनि देव के मंत्र लाभकारी होते हैं। इसीलिए मैं राशि के अनुसार शनि देव के मंत्र देने वाली हूँ। आप हर रोज उनका जाप करें। उस अनुसार तुला जातकों के लिए ओम महनीय गुणात्मने नमः, ओम मर्त्य पावन पदाय नमः, ओम महेशाय नमः, ये मंत्र दिए जाते हैं। इनके शुभ प्रभाव आपको प्राप्त होंगे। इस प्रकार मेष से लेकर मीन तक हर राशि के लिए अगस्त 2024 कैसा रहेगा ये समझाने के लिए हमने 12 वीडियो आपके इस चैनल पर अपलोड किए हैं। पुनश्च मिलेंगे। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। कमेंट बॉक्स में जय ज्योतिष लिखना ना भूलें। धन्यवाद। शुभम भवतु। हर हर ज्योतिष, घर घर ज्योतिष।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।